हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. So friends, आज संडे है तो मैंने सोचा कि एक काम करते हैं कि कुछ एक अगेन छोटा सा और इंटरेस्टिंग एक कुछ वीडियो लेके आते हैं जिससे कि जो हमारा संडे है वो बेसिकली हमारा फंडे बन जाए। तो आज का जो वीडियो है फ्रेंड्स, उसमें मैं आप लोगों के लिए ये लेके आया हूँ कि कैसे हम लोग स्क्रैपिंग का यूज करते हैं, वेब स्क्रैपिंग का। तो वेब स्क्रैपिंग का जो मतलब होता है बेसिकली वो ये होता है कि कैसे आप अगर किसी और वेबसाइट से कोई डेटा उठाना चाहते हैं तो आप उठा सकते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को cURL के बारे में बताया था और cURL में भी मैंने आप लोगों को यही चीज़ बोली थी कि जब भी हमें किसी दूसरी वेबसाइट से कम्युनिकेट करना होता है वो टाइम पे हम cURL का यूज करते हैं। अब यहाँ पे उसमें एक चीज़ हमने और ऐड कर दी और वो ये है कि अगर हमें किसी दूसरी वेबसाइट से कोई स्पेसिफिक डेटा उठाना है, स्पेसिफिक डेटा उठाना है, लेट्स से अज्यूम कि मैं यहाँ पे कोई वेबसाइट जो है ओपन करता हूँ, लेट्स लेट्स से मैं बिग बास्केट को ओपन करता हूँ। बिग बास्केट आ गया यहाँ पे। तो बिग बास्केट का यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमारे सामने एक पेज आ रहा है। इस पेज में हमारे सामने ये बहुत सारी इमेजेस आ रही हैं। तो अभी अगर हमें ये इमेजेस को हमारे किसी वेब पेज पे दिखाना हो तो हम कैसे दिखा सकते हैं, ये मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं with the help of cURL. cURL के बारे में मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो जो था वहां पे ऑलरेडी बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले जो cURL का मेरा वीडियो है आप वो देख लीजिए। तो वेब स्क्रैपिंग के लिए हम लोग cURL का यूज करने वाले हैं। कैसे चलेंगे इसे वन बाय वन मैं आपको बताऊंगा और कैसे ये इमेजेस को अगर हमें हमारे एक पेज में दिखाना है तो हम उसे कैसे दिखा सकते हैं। तो कोडिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑब्वियस सी बात है हमें PHP को ओपन करना पड़ेगा। इसके बाद जो cURL की बात करें तो हमें cURL को इनिशियलाइज करना पड़ेगा। तो मैंने बोला यहाँ पे cURL अंडरस्कोर इनिट, cURL हमारा इनिट हो गया। इसके बाद हमें एक यूआरएल की जरूरत पड़ेगी। तो मैं ये जो मेरा यूआरएल है इसको मैं यहां से कॉपी कर लेता हूं, जिसका भी मुझे डेटा बेसिकली यहां पे दिखाना है। तो ये मैंने कॉपी कर लिया और यहां पे मैं बोल देता हूं cURL अंडरस्कोर सेट ओपीटी। कुछ ऑप्शन सेट करेंगे यहाँ पे। पहला ऑप्शन आ जाएगा हमारा सीएच के बारे में यहाँ पे जो cURL है, और हम लोग यहाँ पे सेट करने वाले हैं इस यूआरएल को। तो उसके लिए मैं लिख दूंगा cURL opt underscore URL और ये हमारा बेसिकली यहाँ पे यूआरएल आ गया ये।
इसके बाद एक काम करते हैं, फिलहाल इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो मैं इसको बोल देता हूं cURL underscore E X E C execute के लिए डॉलर सी एच को, और इसी के साथ ये जो कर्ल है इसको मैं यहाँ पे क्लोज भी कर देता हूँ, क्लोज। चलिए डॉलर सी एच एक बार इसे एग्जीक्यूट करके देखते हैं हम यहाँ पे। तो फिलहाल तो आ गई एरर, कहीं पे हमने जो स्पेलिंग है वो मिस्टेक करी थी, मैंने यू आर आई लिख दिया था, ये यू आर एल होना चाहिए था। तो यहाँ पे हुआ ये कि जैसे ही मैंने इसको हिट करा तो इसने पूरे के पूरा ये जो पेज है मुझे इसका डेटा मुझे यहाँ पे दिखा दिया। चलिए डेटा हमारे पास आ गया। इसके बाद हमें इसको एक वेरिएबल में रिट्राइव करना है, जिसके लिए मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे कर्ल सेट ओपीटी यूआरएल जो हमने लिखा था, इसके आगे हम लिख देंगे रिटर्न ट्रांसफर, और रिटर्न ट्रांसफर को हम लोग यहाँ पे कर देते हैं ट्रू। अगर मैं अभी पेज को मेरे रीलोड करूंगा तो यहाँ पे कुछ दिखेगा नहीं। क्यों? क्योंकि ये एग्जीक्यूट होने के बाद रिजल्ट नाम का जो मेरा वेरिएबल है उसमें मुझे डेटा दे देगा। एक बार इसको इको करके देख लेते हैं। चलिए यहां तक हमारा ये बराबर आ रहा है। अब हमारी रिक्वायरमेंट ये है कि ये हमें सारी की सारी इमेजेस चाहिए। इसके लिए मुझे यहाँ पे यूज करना पड़ेगा प्रेगमैच का। कैसे चलेगा वो, तो मैं यहाँ पे बोल देता हूँ P R P R E G underscore all. तो प्रेगमैच का हम लोग यूज करते हैं जब भी हम ये देखना चाहते हैं कि अगर हमारे कंटेंट में कोई पर्टिकुलर चीज मैच हो रही है तो उसको एक वेरिएबल में डाल दें। तो यहां पे हमने बोला रिजल्ट और इससे डेटा नाम का हमारा जो एरे है, एक वेरिएबल है, उसके अंदर डाल दिया जाए। किसको? तो मैं क्या करता हूं कि इसका जो इमेज है उसका एक बार हम जो पैटर्न बन रहा है यहाँ पे वो देख लेते हैं। तो मैं क्या करता हूं, ये इमेज का जो पाथ है इसको कॉपी कर लेता हूं, एक कोई और इमेज भी देख लेते हैं क्या पैटर्न है यहाँ पे। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो ये अपलोड्स के बाद जो PS है वो यहाँ पे कॉमन है, मतलब हमारे यूआरएल में इतनी चीज तो कंपलसरी है होनी। तो उसके लिए मैं यहां पे बोल देता हूं या फिर मैं यहाँ पे HTTPS भी डाल सकता हूँ कोलन के साथ। तो यहाँ पे मैंने बोला कि ये इतनी चीज तो अपलोड तक तो है ही है। डॉट जेपी, जेपीजी है, जेपीजी। तो हमने यहाँ पे बोला कि हमारी जो भी हमारे पास इस कंटेंट के अंदर ये जो रिजल्ट नाम का हमारे पास वेरिएबल है जो बिग बास्केट के ये पर्टिकुलर पेज का हमें डेटा पूरे का पूरा रिटर्न कर रहा है। तो यहाँ पे मैंने इसको ये बोला, एक तो मैं यहाँ पे लगा देता हूं अगेन not. तो यहाँ पे हमने बोला कि इसमें जहां जहां पे भी ये पर्टिकुलर स्ट्रिंग कौन सी, ये जो हमारी HTTP से लेके S तक है, ये स्ट्रिंग आ रही है, और इसी के साथ साथ डॉट स्टार। इसका मतलब जो है वो यहां पे ये हुआ कि ये स्टार्टिंग में होना चाहिए और एंड में ये होना चाहिए, बीच में कुछ भी हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस डेटा के अंदर जहां पे भी ऐसी चीज हो रही है वो उठा के ये वेरिएबल में डाल दिया जाए। चलिए इसे एक बार मैं हटाता हूं। यहाँ पे cURL को हम एग्जीक्यूट करते हैं, और अगर मैं, मैंने cURL क्लोज हटा दिया क्या, यहां से cURL को क्लोज करते हैं, इधर हम लेते हैं और इधर चलते हैं ई को प्री प्रिंट अंडरस्कोर आर और डेटा। देखते हैं एक बार क्या आउटपुट मिलता है हमें। सब कुछ सही रहा तो हमें यहाँ पे एक एरे मिलेगी जिसके अंदर सारी इमेजेस होंगी, और अगर कुछ गलत होगा तो ऑब्वियस सी बात है वो नहीं मिलेगी। मुझे जो थोड़ा सा डाउट था वो इसी चीज का था, मैं एक बार इसे हटाता हूं। एक बार अभी चेक करते हैं तो देखिए हमें यहाँ पे सारे के सारे जो हमारे पाथ हैं वो हमें यहाँ पे मिल गए। दो एरे मिली हैं, जो फर्स्ट एरे है हमें उसे लेना है, सेकंड एरे को हमें यहाँ पे इग्नोर कर देना है। तो मैं क्या करता हूं कि ये जो एरे है इसका जो फर्स्ट एरे है यहाँ पे डेटा का जो जीरो एलिमेंट है उसको मैं ले लेता हूं। तो यहाँ पे हम बोलते हैं for each dollar data of zero, zero index में है, मैं एक बार क्रॉस चेक कर लूं, बिल्कुल जीरो इंडेक्स में है, एज लिस्ट। और यहां पे मैं बोलता हूं इको img src और यहां पे कर देते हैं लिस्ट।
चलिए एक बार इसको नए टैब में मैं यहाँ पे रीलोड करता हूँ। होपफुली सब ठीक होना चाहिए। देखिए परफेक्ट, वो सारी की सारी इमेजेस जो यहाँ पे थी, अगर आप देखें जो भी इमेजेस यहाँ पे इसे फर्स्ट पेज में इधर इसे मिल रही थी, वो सारी की सारी इमेजेस इसने यहाँ पे उठा ली। यहाँ पे कुछ इमेजेस ऐसी हैं जो मुझे एक्चुअली में रिपीट लग रही हैं, तो एक काम करते हैं कि ये जो एरे था इसको मैं यूनिक कर लेता हूँ। तो मैं बोलता हूँ final A R R is equal to array underscore unique, और इसको मैं यहाँ पे कॉल करा लेता हूँ, क्योंकि जो भी सिमिलर डेटा होगा वो मेरा डिलीट हो जाएगा। रीलोड करते हैं तो देखिए इमेजेस कम हो गई यहाँ पे। तो यहाँ पे जो जो भी सेम पाथ था वो हमारा रिमूव हो गया। देखिए कितना सिंपल तरीका है। अगर आप देखें cURL को हमने इनिशियलाइज करा, हमने हमारे यूआरएल को कॉल करा, रिटर्न ट्रांसफर हमने बोला कि जो भी डेटा है उसको इस वेरिएबल के अंदर डाल दिया जाए। इसके बाद यहाँ पे हमने प्रेग मैच का यूज किया, जिसमें हमने ये बोला कि हमारे इस वेरिएबल में जहां पे भी ये स्ट्रिंग आ रही हो और इसके साथ डॉट के साथ ये चीज आ रहा हो, उन सबको उठा के हमारे जो डेटा नाम का वेरिएबल है उसमें असाइन कर दिया जाए। डेटा नाम के जीरो इंडेक्स में हमें एरे मिली, वो हमने यहाँ पे ले ली, हमारा काम खत्म हो गया। अब अगर यहाँ पे आप चाहें तो इसके लिए फंक्शन भी बना सकते हैं, जिसमें आप ये चीज और ये चीज को एक पैरामीटर में पास कर सकते हैं। आपका यहां से भी जो कहानी है वो एग्जीक्यूट हो सकती है। तो ये छोटा सा वीडियो था मेरा, जो आ, मेरा मेन फोकस ये था कि बहुत सारे मुझे कमेंट्स आते हैं कि जो स्क्रैपिंग होती है वो किस तरीके से होती है। तो ये थोड़ा सा आप लोगों को आइडिया देने के लिए है कि अगर हमें स्क्रैप करना हो, किसी दूसरी वेबसाइट से कोई डेटा उठा के लेके आना हो, तो वो किस तरीके से अपनी वेबसाइट पे कॉल करा सकते हैं। डिटेल आउट इसमें बहुत सारी चीजें हैं, पर मेरा एक आप लोगों को थोड़ा सा बेसिक आइडिया देना था कि किस तरीके से जो प्रोसेस है ये चलता है यहाँ पे। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो, जिसमें हम लोगों ने cURL के थ्रू किसी दूसरी वेबसाइट से अगर हमें इमेज स्क्रैप करके लेके आनी हो उसके बारे में हम लोगों ने देखा है। सो आई होप कि जो हमारा आज का वीडियो है वो आप लोगों को समझ आया होगा। कोई भी डाउट है आपका, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप प्लीज़ जो हमारा वीडियो है उसके कमेंट बॉक्स में मुझे अपना प्रॉब्लम डालिए। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपके इश्यू को रिजॉल्व कर सकूं। Source Code हमेशा की तरह आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन करा है। वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ उसे Subscribe भी कर लीजिए। Thank you.